Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आप लोग के लिए Indian Army में एनसीसी स्पेशल एंट्री की एक नई भर्ती आई है, जिसके लिए केवल एनसीसी के जो कैंडिडेट होंगे वही लोग इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब एनसीसी ए वाले या फिर बी वाले इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं, आप लोग को हम वीडियो में बताने वाले हैं। साथ में साथ इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, एज क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, इन सभी के बारे में आप लोग को पूरी डिटेल से हम बताने वाले हैं। बस आप लोग से रिक्वेस्ट है कि पूरे वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अभी तक आप लोग हमारे Telegram Channel में ज्वाइन नहीं हुए हैं तो जाकर ज्वाइन हो सकते हैं, क्योंकि इस भर्ती का आपको पीडीएफ जो है आप लोग को हमारे Telegram Channel में मिल जाएगा, इसलिए आप लोग हमारे Telegram Channel में ज्वाइन हो सकते हैं। चलिए आप लोग को इस भर्ती के बारे में पूरी डिटेल से हम बताते हैं। इस भर्ती के लिए ऑल इंडिया के अनमैरिड और unmarried female candidate, unmarried male और अनमैरिड फीमेल कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोग इसका एज की बात करते हैं कि इसके लिए एज क्या रखा गया है। For national cadet corps NCC candidate, केवल एनसीसी के ही कैंडिडेट जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और उनका एज क्या होना चाहिए, 19 से लेकर 25 साल के बीच आपका एज होना चाहिए। जो आपका जन्म होना चाहिए वो 2 जनवरी 2000 से लेकर 1 जनवरी 2006 के बीच आपका जो है जन्म होना चाहिए। इसके अगर बाद होगा या फिर 2000 से पहले होगा तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। आगे बात करते हैं इसके क्वालिफिकेशन के बारे में, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा गया है कि for NCC C certificate holder, यानी कि एनसीसी ए और एनसीसी बी वाले कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। केवल एनसीसी सी सर्टिफिकेट वाले कैंडिडेट ही इसके लिए एलिजिबल होंगे। एनसीसी सी सर्टिफिकेट के साथ साथ आपका जो है ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स होना जरूरी है। कितना? 50% मार्क्स आपका जरूरी है एनसीसी सी सर्टिफिकेट के साथ साथ। यहाँ पर कुछ जो है इम्पोर्टेंट बात लिखा गया है आपके एनसीसी के सर्टिफिकेट से रिलेटेड कि should have obtained minimum B grade in NCC certificate, यानी कि कम से कम जो है आपके एनसीसी सी के जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें आपका जो है बी ग्रेड आपका होना चाहिए, ठीक, बी ग्रेड होना चाहिए। तो ये तो आपका हो गया कि क्वालिफिकेशन से रिलेटेड, ठीक। आगे हम लोग बात करते हैं कि इसका जो है आपका क्या आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है और क्या आपके लिए इसका और भी बहुत सारे बातें इसके लिए है। चलिए आपको बताते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट जो है यहाँ पर देखिए वैकेंसीज के बारे में बताई गई है कि वैकेंसीज के बारे में एनसीसी मेन और एनसीसी वुमेन। तो एनसीसी मेन के लिए जो है वो आपकी टोटल 70 वैकेंसी है, ठीक। कितनी है? 70 वैकेंसी है। 63 वैकेंसी जो है वो जनरल कैटेगरी के लिए है, मतलब कि जनरल जो सामान्य लोग होंगे उसके लिए। और 7 जो होते हैं, 7 जो है वो वार ऑफ बैटल, जो कि Indian Army में कोई भी फादर हो या फिर उनके कोई रिलेशन में अगर किसी भी युद्ध में अगर शहीद हो गए हैं तो उनके लिए 7 आपका सीट है। बाकी एनसीसी वुमेन के लिए आपका टोटल 6 है, जनरल जो सामान्य लोग होंगे उसके लिए 5 और बाकी एक वार ऑफ बैटल के लिए होगा। आगे बात करते हैं इसका सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो आपका इसका सिलेक्शन प्रोसेस जो है, आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है। तो देखिए सिलेक्शन प्रोसेस जो होने वाला है इसमें किसी भी प्रकार का जो है एग्जाम नहीं होगा। क्या नहीं होगा इसमें, किसी भी प्रकार का जो है आपका एग्जाम होने वाला नहीं है। इसके लिए देखिए आप लोग जो है ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। ऑनलाइन जो भी आपके इसके डॉक्यूमेंट्स वगैरह होंगे उसमें आपको अपलोड करना है और इसमें जो है आपका बताया गया है कि किस तरह से आपको फॉर्म अप्लाई करना है, ठीक। आपको Indian Army के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके इसके लिए फॉर्म अप्लाई करना है, ठीक। बात करते हैं हम लोग इसके सबसे इंपॉर्टेंट जो है आपका सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। सिलेक्शन प्रोसेस इसमें क्या रखा गया है, सिलेक्शन प्रोसेस है वो आपका सबसे पहले जो होगा वो शॉर्ट लिस्टिंग ऑफ एप्लीकेशन, यानी कि आपका जो एप्लीकेशन है उसका शॉर्ट लिस्टिंग किया जाएगा, ठीक। शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट को जो है नेक्स्ट जो आपका प्रोसेस होगा, शॉर्ट लिस्टिंग आपके एप्लीकेशन को करने के बाद आपके जो होंगे वो आपको एसएसबी के लिए बुलाया जाएगा, एसएसबी इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा, ठीक। एसएसबी इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, जो कि यहाँ पर आपका लिखा गया है कि only short listed eligible candidate will undergo SSB at selection centre Allahabad Uttar Pradesh, Bhopal Madhya Pradesh, Bangalore Karnataka and Jalandhar Punjab में आपका ये जो भी आपके शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट होंगे उनका एसएसबी जो है इंटरव्यू यहीं पर होने वाला है। एंड एसएसबी इंटरव्यू क्वालिफाई करने के बाद आपका जो है मेडिकल एग्जामिनेशन होने वाला है, फिर उसके बाद आपका मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। तो यही है आपका इस भर्ती के बारे में पूरी डिटेल से आपको बता दिए कि आपको जो है कौन कौन से कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल होंगे और सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या है। सबसे पहले जो है आपका क्या किया जाएगा, आपके जो एप्लीकेशन है उसको शॉर्ट लिस्टिंग किया जाएगा, उसके बाद आपका एसएसबी इंटरव्यू होगा, फिर मेडिकल एग्जामिनेशन और उसके बाद मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। इसके लिए आप लोग को ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना है, जो कि 11 जुलाई से आप लोग का शुरू हो चुका है। 9 अगस्त तक इसके लिए आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। कब तक? 9 अगस्त तक इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। Indian Army का ऑफिशियल वेबसाइट से जो है आप लोग इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और फिर आप लोग को बताना चाहते हैं कि केवल एनसीसी सीट सर्टिफिकेट वाले ही इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ए और बी वाले इसके लिए फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और सी में भी आप लोग का कम से कम बी ग्रेड होना चाहिए। सी के साथ साथ आप लोग ग्रेजुएशन पास होने चाहिए 50% मार्क्स के साथ, ठीक। तो इस भर्ती के बारे में पूरी डिटेल से आप लोगों को बता दिए। कोई डाउट बच गया हो फिर भी तो आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए आप लोग से मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।